अलो फ्रेंद्स वेलकम टू कंतारांस किचिन आज मैं आपको एक आम की मिठाई बनाना बताऊंगी यह बहुत ही एजी रेसपी है इसमें मैंने ज्यादा इंग्रिडियन्स का यूज नहीं किया है मैंने ना तो इसमें घी ना मावा का यूज किया है मैं आज आम और नारील की बनाने वाली हूँ तो देखते हैं मैंने यह बर्फी बनाने के लिए क्या क्या लिया है तो मैंने बनाने के लिया है एक कप मैंगो पल्प यह पल्प बनाने के लिए मैंने आम को ठील कर उसे मिक्सी में पीस लिया है और इसे पीसने के लिए मैंने इसमें बिल्कुल भी पा ये बुराता मैंने घर पर ही बनाया है अब चाहिए तो इसके जगे डेसिकेटेड कोकुनट भी उसकर सकते हैं जो बजार में एबिलेबल होता है वन वाई थी कप चीनी और एक चोथा ही चोटी चममच एलाइची पाउडर सबसे बहले मैं गैस पर एक कड़ाई रखी है हम इसमें अपना मैंगो का पल्प डाल दूँगी उसके बाद इसमें चीनी डाल दूँगी विस अच्छे से मिलाऊंगी दोनों चीदों को कैसका फ्लेम मीडियम कर देंगे और बीडियम फ्लेम फाटने देंगे जब तक हमारी चीन इसमें अच्छे से डिसॉल्व नहीं हो और उसके बाद में जो भी हमारा चीनी के पखलने के बाद में पानी निकलेगा वो अच्छे से सूख नहीं जाता है हम देख सकते हैं चीनी थोड़ी थोड़ी पखलने लगी है फिर मुश्कल से एक मिनट से भी कम टैम लगता है चीनी पिगल चुकी है, अब मैं इसको जो यह आप देख रहे हैं, जो हमारा यह mixture है, वो थोड़ा सा गाड़ा हो जाएगा, तब तक हम इसे पकाएंगे और इसका color भी dark होने लगेगा, पर आप यह याद रखें कि आप इसे बीच बीच में चलाते रहें, चलाना बहुत ज़रूरी है, बनना यह लग जाएगा, गैस का फ्लेम आप मीडियम ही रखें, यह हो चुका है, अब देख सकते हैं, यह बहुत अच्छे से गाड़ा हो चुका है, कलर भी इसका काफी dark हो गया है, अब मैं इसमें अपना नारियल पाउडर इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया, मैं इसमें इलाइची डाल दूगी, अगर आपको इलाइची कटेस्ट बसंदना हो तो आप इसे skip कर सकते हैं, इसमें अच्छे से मिला देंगे, आप देख सकते हैं, हमारा अच्छे से पक चुका है, क्योंकि यह कडाई से बिल मैंने से इसमें सेट कर दिया, इसकी थोड़ी से मोटी लेयर रखिया, आप जिस भी सबसे अपनी मोटी वर्फी रखना चाहते हैं, उसे सबसे इसकी लेयर रखें, मैं इसमें थोड़ी से ड्राइफूट स्टाल होंगी उपर से, यह कम्प्लीटली उप्समल है, अगर आप गंटे फ्रीज में रख दूँगी, उसके बाद इसे निकाल कर इसके पीसे करके आपको दिखाऊंगी, वर्फी सेट हो चुगी है, मैंने इसको दो गंटे फ्रीज में रखा है, यह कम्प्लीटली सेट है, अब मैं इसे काटूँगी, एक नाइफ ले, अब अपनी सबसे कि पीस काट सकते हैं, मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ, देखिए, यह बर्फी त्यार है, इसके लिए ज्यादा इंग्रीडियन्स नहीं चाहिए होती है, इसके सेट होने के लिए भी ज्यादा टाइम नहीं लगता, एक से दो गंटे के अंदर अंदर यह सेट हो जाती है, आप यह बर्फी की रेसिपी एक बार जरूर ट्राई करें और अगर आपको अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें